नमस्कार, मैं हूं नीरज मिश्रा और आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. राहुल गाँधी ने एक बार फिर से वायनाड की एक रैली में बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मेरा नाम राहुल सावरकर नहीं, मेरा नाम है राहुल गाँधी और गांधी कभी माफ़ी नहीं मांगते। उनका कहना है कि सच के लिए मैं कभी माफ़ी नहीं मांगूंगा और मैंने रेप इन इंडिया जो बयान दिया है मैं उस पर कायम हूँ। कांग्रेस की भारत बचाओ रैली में वायनाड से सांसद राहुल गाँधी ने मोदी सरकार की नीतियों को लेकर हमला किया। उन्होंने कहा कि देश के किसान आत्महत्या कर रहे हैं, सरकार को शर्मानी चाहिए। रेप इन इंडिया वाले बयान को लेकर शुक्रवार को संसद में काफ़ी हंगामा हुआ था और भाजपा ने उनसे माफ़ी मांगने के लिए कहा था। इस पर राहुल गाँधी ने कहा कि मेरा नाम राहुल सावरकर नहीं बल्कि राहुल गाँधी है और मैं सच्चाई के लिए माफ़ी नहीं मांगूंगा। अगर माफ़ी मांगनी है तो नरेंद्र मोदी और अमित शाह इस देश से माफ़ी मांगे। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी ने काले धन के नाम पर झूठा प्रचार किया। दुनिया के लोग भारत को सोने की चिड़िया बोलते थे, लेकिन नरेंद्र मोदी के कारण सब नष्ट हो जा रहा है। राहुल गाँधी हमेशा से ही ऐसे बयान देकर भारतीय जनता पार्टी को मौका देते रहे हैं। इसके पहले उन्होंने रेप इन इंडिया कहकर भारतीय जनता पार्टी को मौका दिया। अब एक बार उन्होंने अपने नाम के आगे सावरकर लगाकर फिर से भारतीय जनता पार्टी को मौका दिया है, जिससे उनके बयान को लेकर भारतीय जनता पार्टी हंगामा कर सके। तो ज़्यादा जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Aaj Ki Khabar.